इस वीडियो में हम बात करेंगे सी जी एल उन्नीस के रिगार्डिंग। देखो, सितंबर 2021 का सा महीना था जब आपका सी जी एल 2019 का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ख़त्म हुआ, राइट। और तब से लेकर के आज तक सिर्फ जो 19 के बच्चे हैं वो केवल कर रहे हैं तो सिर्फ इंतज़ार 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 ही कर रहे हैं, कहीं से कोई खबर नहीं, कहीं से कुछ नहीं, सिर्फ पीजी पोर्टल पे या फिर जहाँ भी उनका जो, जो भी सोर्स बन पा रहा है वहाँ पर वो लोग मैसेज कर रहे हैं कि कैसे भी करके यार इस चीज़ को हटाया जाए, है ना। इतनी देर में तो यार कच्चा बादाम भी जो चल रहा है वो भी पक गया होता, राइट। तो यार अगर हम बात करें कि जो टाइम पीरियड ये चला है, इसमें देखो जिनका सी जी एल अट्ठारह में रिज़ल्ट जिनका आ गया था और जिनका अठारह और उन्नीस दोनों में कॉमन है, तो वो तो ज्वाइनिंग में अपना टाइम इधर इन्वेस्ट कर दिए, क्योंकि सितंबर के बाद से देखा जाए तो मैक्सिमम लोगों की ज्वाइनिंग स्टार्ट हुई है, तो उनका टाइम तो कट गया। लेकिन जो नए कैंडिडेट हैं, जो फ्रेश कैंडिडेट है, जिनका कहीं और नहीं था, सिर्फ उन्नीस में ही था, यार उनके लिए ये एक तरह का सदमे से कम नहीं है। देखो सदमा तो हर साल एसएससी में लगता है, चाहे सत्रह हो, अठारह हो, सोलह हो सी जी एल का। लेकिन जो लोग नए होते हैं ना, जो बिल्कुल फर्स्ट टाइम इस दौर से गुजरते हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो इसको एक प्लान करके रखते हैं कि यार चलो अभी इतने टाइम में ये हो जाएगा, वो फिर करके रखेंगे। तो यार उनके लिए क्या है फिर वही जान रहे हैं। ये कहते हैं ना कि यार हम समझ सकते हैं, कोई नहीं समझ सकता इस चीज़ को, राइट। एसएससी का जो वेटिंग टाइम होता है यार ये और क्या-क्या चीज़ें गुजरती हैं ना, मैं नहीं कह सकता कि कोई भी इस चीज़ को, चाहे वो भले ही कोई बंदा, सबके साथ अपनी अलग-अलग कहानी रहती है, अलग-अलग चीज़ें रहती हैं। तो ये बहुत ही बुरा फेज़ है वेटिंग वाला। और सितंबर से लेके अब तक वेट करना आसान नहीं है। मेन बात ये भी है कि कोई कहता है कि यार क्या वेट करने की ज़रूरत है, आप अपना माइंड कहीं और लगा लो, कोई और तैयारी कर लो, बैंक का ये वो नहीं हो पाता, समझे ना। जो एसएससी की तैयारी करता है वो ये जानता है कि जब आप एक बार एसएससी का सारे राउंड निकाल लेते हो और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक हो जाता है, फिर आप चाहो कि कोई और एग्ज़ाम या फिर दोबारा से ही सीजीएल दे दें, अभी बीस भी हुआ है आपका मेंस वाला, तो वो नहीं बन पाता, वो एक फ़्लो नहीं आ पाता, एक माइंड सेट नहीं हो पाता, राइट। अच्छा देखते हैं हो क्या सकता है। देखो एसएससी ने जो नोटिस निकाला, रीज़न वही था, रोज़ कैंपेन और रोज़ एक उम्मीद के साथ मैसेज करा जाता था कि शायद कुछ हो पाएगा, ट्विटर कैंपेन हो चाहे पीजी पोर्टल हो, राइट। उस पर लोगों ने जो भी लगा, खाली थे तो आ, लोगों तक वहाँ तक बात पहुँचाने की कोशिश की करी गई। जब देखा गया बहुत भीड़ जा रहा है तो वहाँ से रिप्लाई यही, यही आया है कि एसएससी अपनी तरफ से पूरा रेडी है और ये क्यों नहीं कर पा रही डिस्प्ले रिजल्ट आपका, उसका रीज़न यहाँ लिखा हुआ है। नोटिस में यही दो चीज़ें हैं, अगर आप पढ़ोगे नोटिस तो वही है कि दो केस फाइल हुए, पहला तो कैट में हुआ था, कैट ने कोई स्टे नहीं लगाया था रिजल्ट डिक्लेयर करने पर, फिर दोबारा एक नया केस फाइल करा गया जो कि हाई कोर्ट में फाइल करा गया था और उसने इस हाई कोर्ट ने स्टे लगाया था कि आप रिजल्ट डिक्लेयर नहीं कर सकते सी जी एल नाइनटीन का, इसी वजह से मामला पेंडिंग में रुका हुआ है, राइट। यही इसमें वजह बताया गया है और ये बोला गया है कि जब तक आपका ये फाइनल डिसीजन नहीं आता है आपका, तो उस तब तक आपका ये कोर्ट का, तब तक आपका ये रिजल्ट नहीं डिक्लेयर हो सकता। अब आते हैं डेट का। अच्छा एक चीज़ और भी है नोटिस के अंदर कि एसएससी ने अपने एंड से आपको जो डेट है कोर्ट केस की उसको जल्दी कराने के लिए डिमांड करी थी।
तो ये जो कोर्ट केस का एक स्टेटस आपके पास होगा, इसमें जो डेट है आपकी पहले बारह चार को थी, और बारह चार से प्रीपोन करके आपका वो फाइनल, देखो यहाँ लिखा हुआ है फाइनल कंसिडर जो होगा, मतलब फाइनल एक तरह से माना जा रहा है जा रहा है कि इस दिन आखिरी है आपका पंद्रह February को। अब यार इसमें बहुत सारी चीज़ें कि पार्टीज़ को बोला गया था फर्स्ट पार्टी को रिप्लाई फाइल करने के लिए क्या है क्या नहीं, उस चक्कर में आप ना पड़ो, क्योंकि अब टाइम बचा क्या है और क्या ही है, जो होना था वो क्या हियरिंग हुई क्या नहीं हुई वो अलग बात है। पंद्रह February को डेट डाली गई है और पंद्रह February को ये लास्ट हियरिंग होनी है, राइट। तो यार ये अब सवाल ये उठता है कि यार हियरिंग होनी है तो क्या रिजल्ट आ जाएगा पंद्रह तारीख को, या क्या एसएससी उसके बाद रिजल्ट स्टार्ट करेगी बनाना। तो देखो यार नोटिस में जो लिखा हुआ है लास्ट हियरिंग है आपका, तो अगर सब कुछ ठीक रहा, देखो ठीक क्या है आपको ये बात पता है कि एसएससी में सब कुछ प्लान के हिसाब से आप जो भी चीज़ करके चलते हो नहीं हो पाती आपकी, है ना। अब सपोज करिए कि पंद्रह को सुनवाई है, जज ही अब एबसेंट रहे। आपको देखो आप कहोगे यार आप इतनी नेगेटिव बातें या फिर इतनी सारी चीज़ें पहले से ही दिमाग में इतना चल रहा है टेंशन क्यों कह रहे हो, लेकिन वही कह रहे हैं ना, आप सब जानते हो चीज़ें क्या होती है, किस तरह से चीज़ें चल रही होती हैं, तो इसलिए ये चीज़ें मैं वो नहीं कह रहा। तो अगर सब कुछ मान के चलना होगा, पॉजिटिव मान के चलो आप कि उस दिन हियरिंग होगी, सब लोग आएंगे, सुनवाई हो जाए उस दिन के अंदर, राइट। तो अगर शाम उस दिन रिजल्ट आता है आपका, मतलब स्टेटस आ जाता है इसका, क्योंकि लास्ट हियरिंग है, तो यार दो ही चीज़ हो सकती है कि या तो इसको कंटिन्यू रखा जाए यार जो भी है, या दूसरा चीज़ ये कि यार इस पर कम एटलीस्ट ये चीज़ तो होना ही है कि रिजल्ट को डिक्लेयर करा जाए, बाकी जो भी हियरिंग है वो कोर्ट केस की जो सुनवाई है वो आगे चलती रहेगी। तो बस अगर उस दिन सुनवाई हो जाए पंद्रह February को, सब लोग प्रेजेंट है, जज भी आ जाए और जो वकील लोग भी हैं वो भी प्रेजेंट रहे उस दिन, तो ये मान के चलो देखो क्या आउटपुट आना है ये सब जानते हो आप, सब जानते हो, राइट। किसके किसके साथ क्या गलत हुआ क्या नहीं हुआ, जिनके साथ गलत हुआ वो रहा बैठे नहीं रहे, उन्होंने सीजीएल बीस निकाला, बीस का मेंस भी लिख के है, अच्छा स्कोर भी किया है, तो अब हम उस पर बात नहीं करेंगे। और इसका क्या आउटपुट रहेगा पंद्रह तारीख की अगर सुनवाई होती है तो ये आप सब जानते हो, जो जानते हो वही होने वाला है। तो यार उसी दिन शाम को आप उम्मीद कर सकते हो, अगर तीन बजे तक भी चार बजे तक भी सुनवाई हो जाती है, राइट, तो एसएससी अपनी साइट पर शाम को रिजल्ट जो छः से आठ बजे का टाइम होता है उसी बीच में अपलोड कर सकती है आपकी, राइट। और आप एक चीज़ मान के चलना है कि एसएससी अपनी तरफ से पूरा तैयार है, सब कुछ रिजल्ट रेडी, ऐसा नहीं है कि तब से लेके इंतजार में बैठे हुए थे कि यार पता नहीं कोर्ट क्या कर देगा तब हम अपना एनर्जी क्यों वेस्ट करें, ऐसा नहीं है। और ऐसी पहली बार चीज़ एसएससी में नहीं हो रही है। सीजीएल सत्रह एग्जाम्पल है, सोलह एग्जाम्पल आपका, सोलह में भी केस हुआ था और उसके बाद केस सोलह का रिजल्ट भी डिक्लेयर किया गया और उस पर कंडीशन बेस्ड था कि वो जो ज्वाइनिंग होगी वो कोर्ट के डिसीजन पे ही होगा। सत्रह वाला भी यही है, आप पढ़ लीजिए उठा के उसका वो रिजल्ट। तो उसी तरह से इसका भी यही सीन है कि रिजल्ट अगर स्टे हटाते हैं कि रिज़ल्ट आप डिक्लेयर कर सकते हैं, तो एसएससी शाम को ही उसी दिन रिज़ल्ट आपका डिक्लेयर कर देगी पंद्रह February को। ये प्रोसेस पूरा कंप्लीट कर लिया गया होगा अपनी तरफ से, एसएससी पूरी तरह से तैयारी है।
और आपको रिजल्ट मिल जाएगा, राइट। कई लोग दिमाग में ये भी रहेगा कि यार कि कोर्ट केस अभी मान लो सिर्फ स्टेट आते हैं, बाद में सुनवाई होती रहती है कहीं आगे जा करके फिर कुछ। तो यार एक बात जान लो आप कि अगर एक बार फाइनल रिजल्ट आ जाता है आपका, आपका लिस्ट में नाम है, आगे चलिए प्रोसेस कंप्लीट होता रहेगा, आपका ज्वाइनिंग का प्रोसेस होता रहता है, कंडीशनल बेस्ड होता है वो सब चीज़ें कि जो कोर्ट की जो फाइनल वो रहेगी उसी के बाद आपका वो रहेगा, उस पर ही बेस्ड रहेगा। अगर कल को ऐसे कोर्ट आगे जा करके कहती है कि नहीं ये चीज़ गलत था तो आपका वो ज्वाइनिंग कैंसिल हो जाता है। लेकिन होता क्या आपको पता है, वही कह रहा हूँ, जो कुछ भी हो रहा है बस ये प्रोसेस का लास्ट स्टेटस आना चाहिए, क्या है क्या नहीं है, ख़त्म हो बवाला सर का जो भी है, राइट। कम से कम ये एटलीस्ट रिजल्ट एक बार डिक्लेयर कर दे, लिस्ट में नाम आ जाए, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो बाउंड्री पर हैं यार, उनका बहुत बड़ा हेडेक है। बहुत सारे लोग हैं जो जे एस ओ वाले हैं, डबल ए ओ वाले हैं, कुछ पता नहीं, अत्ता पता नहीं क्या चल रहा है। कई सारे लोग जिनका बीस में फोकस ही नहीं बन पाया, टीयर टू छोड़ दिया उन लोगों ने, तो ऐसे सारे बहुत सारे लोग उलझे पड़े हैं, है ना। और ज़िंदगी में सिर्फ यही नहीं है, बताऊँ मैं आपको कि यही सब कुछ यही करते रहो, अपने दो तीन साल इतना ख़राब, अब बताओ चार महीने पाँच महीने से बैठे इंतजार कर दिया ना, चार पाँच महीने क्या कब से चल रहा है टाइम ऐसे तो, राइट। तो ये है यार उम्मीद पूरी है यार कि अब उन्नीस वाला खेल ख़त्म हो, उन्नीस का चैप्टर बंद हो, और उन्नीस का क्या बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी से एसएससी का चैप्टर ही बंद हो जाए, राइट। और आप जो भी है नया अपना प्लान कर पाओ उसी हिसाब से, पूरी उम्मीद है आपका। फिर भी यार कोई डाउट है तो कमेंट में लिखिएगा आप लोग, आपके साथ हूँ।15 February को कोशिश करेंगे कि सब शाम को मिले एक साथ, और उसमें चाहता हूँ कि सबका मैक्सिमम लोगों का सिलेक्शन हो जाए यार, ठीक है। जो लोग बहुत तैयारी कर रहे हो काफ़ी टाइम से या फिर बहुत डिप्रेशन बहुत दिक्कत में हो आप लोग, सबको एक अच्छा वो मिले, ठीक है ना। और क्या गलत क्या सही था यार वो चीज़ अब बात करने के लिए नहीं रहा है आपका। जिनका बीस हो गया है उनको टीयर थ्री के लिए फिर बहुत मेरी तरफ से वो है, राइट। और मिलते हैं अगली वीडियो में, ठीक है।